Hello Friends, मैं हूं अविनाश कुमार। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं BIHAR POLICE SUB INSPECTOR की नई वैकेंसीज को लेकर कि वैकेंसीज हमें ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर कब तक मिल जाएंगे। साथ में हम लोग बात करेंगे, यहाँ पर कुछ लोगों के बीच में कन्फ्यूजन ये है, ये ईआरएस दरोगा है या सामान्य दरोगा है, इसके ऊपर भी डाउट आपको इस वीडियो के आखिर तक कम पूरा क्लियर हो जाएंगे। साथ में हम लोग बात करेंगे इस पोस्ट के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने जा रहे हैं, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कब से काउंट होंगे, और साथ में हम लोग बात करेंगे आपका एज यहाँ पर कब से काउंट किया जाएगा। तो सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलने जा रहा है, तो इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। सबसे पहले हम आते हैं इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जैसे हाल फिलहाल में एक्साइज सब इंस्पेक्टर आए थे, वहाँ पर आपको काफ़ी हद तक एक अच्छा आइडिया मिल जाता है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेंगे। नॉर्मल सी आपको किसी भी सब्जेक्ट से आपने स्नातक कर रखा है, कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वोकेशनल हो, चाहे आप ट्रेडिशनल तरीके से आपने स्नातक अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। हाँ, यहाँ पर एक ड्रॉबैक ये है, एज यहाँ पर जो काउंट किया जाएगा, कट ऑफ काउंट किया जाएगा, एक जनवरी 2023 से काउंट किए जाएंगे। एक जैन 2023 से काउंट किया जाएगा आपका एज, साथ में आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन का जो भी डिटेल है सब कुछ आपका इसी डेट से काउंट किए जाएंगे। तो यहाँ पर एक अच्छा मौका आपके सामने है। हाँ, वैसे कैंडिडेट जिन्होंने हाल फिलहाल में जिनका क्लियर हो रखा है, वे कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहेंगे। एक जन 2023 से पहले वाले ही कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अब बात आती है एज को लेकर, तो एज को लेकर तो सोचना है नहीं। आपका मिनिमम एज आपका 20 वर्ष चाहिए, 20 पूरा होना चाहिए मिनिमम, और मैक्सिमम एज आपका 37 आपका होना चाहिए, ये समान वर्ग में, यूआर कैटेगरी में। और बाकी कैटेगरी में जो रिलैक्सेशन आपको दिए जाते हैं, जो रूल है उस रूल के अकॉर्डिंग आपको रिलैक्सेशन मिल ही जाते हैं। तो एज को लेकर भी ज़्यादा सोचना नहीं है। हाँ, वैसे कैंडिडेट जो आखिरी पड़ाव में थे उनका एज यहाँ पर निकल चुका है, तो, तो कोई ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर जो एज काउंट किए जाएंगे एक जन 2023 से ही काउंट किए जा रहे हैं और किसी भी तरह का रिलैक्सेशन भी नहीं देने दिया जा रहा है। तो यहाँ पर रिलैक्सेशन की भी उम्मीद करना गलत होगा। देन बात करें सिलेबस को लेकर, तो सिलेबस पहले की तरह कोई ज़्यादा बदलाव नहीं है। प्रिलिमिनरी एग्जाम में सेम है, आपका सामान्य अध्ययन से और करंट अफेयर से प्रश्न पूछे जाएंगे, वैसा ही यहाँ पर भी सेम सिलेबस रखे गए हैं। सिलेबस में कोई बदलाव नहीं है। सिलेबस को लेकर यहाँ पर आप सभी लोग हाइट को लेकर बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं कि हाइट क्या रहते हैं, तो हाइट यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो 165 आपके होने चाहिए। आप ईबीसी में आते हैं तो 160 होने चाहिए, और यहाँ पर अनरिजर्व के लिए और बीसी कैटेगरी मेल कैटेगरी के लिए 165, ईबीसी मेल कैटेगरी 160, एससी एसटी के लिए जो मेल कैटेगरी में आते हैं वैसे उन लोगों के लिए 160 सेंटीमीटर, और सभी वर्ग किसी भी कैटेगरी में आप आते हो, फीमेल हो तो आप 155 सेंटीमीटर आपकी हाइट है, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। देन हम बात करें इसके Syllabus को लेकर प्रारंभिक परीक्षा में आप सभी लोग जानते हैं 200 अंक के होते हैं, 100 प्रश्न पूछी जाती है, 2 घंटा समय दिए जाते हैं और 30% अंक आपको लेकर आने होते हैं प्रिलिमिनरी एग्जाम में। और 30% बस आप अपने आप को सांत्वना देने के लिए, सिर्फ इससे ज़्यादा नहीं, पर आपको इस मेरिट में आने के लिए यानी नेक्स्ट स्टेप के लिए यानी मेंस एग्जाम में जगह पाने के लिए आपको कट ऑफ क्वालिफाई करने होते हैं, तो यहाँ पर अच्छा खासा स्कोर करने होते हैं। नेगेटिव मार्किंग आपको point two minus point two रहते हैं नेगेटिव मार्किंग, तो नेगेटिव मार्किंग से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ते हैं। आपका पहले से Syllabus के ऊपर अच्छी पकड़ है, आप तुक्का हवा में नहीं लगा रहे हैं तो आपको यहाँ आपके फेवर में ही नेगेटिव काम करता है। यदि आप तुक्का हवा में लगा रहे हैं तो यहाँ पर आपके फेवर में काम नहीं करता। तो ये है आपका basic structure Bihar police sub inspector की नई रिक्रूटमेंट को लेकर। अब बात करते हैं कितनी वैकेंसीज रहने जा रहे हैं, तो आपका vacancies as it is same रहने जा रहे हैं। कोई नंबर जो कुछ दिन पहले हाल अप्रैल के लास्ट वीक में बताए गए थे कि आपको जो नंबर वही नंबर आपको 1288 एडीजी के द्वारा आपको BIHar POLICE के प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये 1288 नए पोस्ट बताए गए थे, तो यही एग्जैक्ट नंबर 1288 है। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर ये 1288 सामान्य दरोगा है या ईआरएस दरोगा है। इससे पहले भी मैंने इस डाउट को लेकर मैंने क्लियर कर दिया था, ये सामान्य दरोगा है, किसी भी तरह का ईआरएस दरोगा नहीं है। ईआरएस दरोगा आगे चलकर हमें नए वैकेंसीज देखने को मिलेंगे, पर ये वैकेंसीज जो ईआरएस दरोगा होंगे ये सेकेंड फेज वाले दरोगा आएंगे, फर्स्ट फेज वाले दरोगा वो प्रमोशन के थ्रू फुल फुल फुलफिल किए जा रहे हैं और आने वाले समय में फुलफिल कर लिए जाएंगे। पर जो भी हो, आप सेकेंड फेज ईआरएस दरोगा कम से कम 2023 लास्ट तक ही कुछ अच्छी खबर निकल कर आ सकती है, पर अभी के लिए ईआरएस दरोगा को लेकर कोई भी अपडेट नहीं है। जो डबल बेंट होते हैं उसके हिसाब से आगे चलकर ही बात करना सही होगा, अभी से इतना पहले बात करना बहुत गलत हो जाएंगे। तो ये सामान्य दरोगा है, यानी जो पिछले वर्ष आए थे आपको 2020 सब इंस्पेक्टर, फिर उसके बाद 2019 के सब इंस्पेक्टर या 2017 sub inspector, same as it is आपको सामान्य दरोगा से 1288 पोस्ट है। अब ये विज्ञापन अब कब तक आएंगे, तो विज्ञापन कभी भी आ सकते हैं, एग्जैक्ट टाइम डेट बताना थोड़ा सा मुश्किल है। ये सब कुछ आयोग के ऊपर है। आयोग अपना फॉर्म किसी भी एप्लीकेशन या नोटिफिकेशन निकालने से पहले बेसिक इनके काम होते हैं, सर्वर वो प्रिक्योर करने होते हैं और इस फॉर्म के फॉर्मेट बनाने होते हैं, जो भी काम है बहुत जल्द आपको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मिल जाएंगे। सब कुछ ठीक रहा तो इस महीने में आपको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर विज्ञापन आ जाएंगे। एग्जैक्ट डेट टाइम किस दिन आएंगे एग्जैक्ट हो सकता है कि उसी समय या कोई एक दो दिन पहले या उसी दिन पता चल जाए तो अलग बात है। उस दिन यदि पता चलते हैं तो दिन आपको बता दिए जाएंगे, पर अब नहीं एग्जैक्ट इतना पता नहीं चल पाते हैं। फिर भी एक रफ आइडिया आपको मैंने दे दिया कि आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। इसी महीने मैक्सिमम चांसेस है कि BIHar POLICE SUB INSPECTOR 1288 पदों के ऊपर विज्ञापन ऑफिशियल वेबसाइट ऊपर देखने को मिल जाए। इससे ज़्यादा आपको इंतज़ार नहीं करने पड़ेंगे और ये आखिरी इंतज़ार है। इसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा कोई नए दरोगा या कोई नए पोस्ट को लेकर आप इंतज़ार करेंगे, पर ये जो जिस चीज़ को लेकर अप्रैल के महीने में कहे गए थे ये लगभग लगभग आपको आपके सामने बहुत जल्द ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मिल जाएंगे। ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़े, कुछ दिन हो सकते हैं या कपल ऑफ वीक हो सकते हैं। एग्जैक्ट हमें आने वाले समय में ही पता चलेंगे कि ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर कब तक विज्ञापन आ जाएंगे। तो चलिए उम्मीद करता हूं कि जो भी BIHAR POLICE SUB INSPECTOR की नई वैकेंसी को लेकर डाउट थे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर डाउट थे और ये वैकेंसी आर एस एस है या समान दरोगा इसको लेकर डाउट थे, जो भी डाउट थे सारे डाउट मैंने क्लियर करने की कोशिश किया और उम्मीद करता हूं कि आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।